हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी हथेली कंप्लीटली एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है। कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को, और साथ ही साथ फिंगर्स इनकी काफी फ्रेंडली नेचर को शो कर रही हैं। आप देख सकते हैं फिंगर्स के ऊपर यहाँ पर काफी सारी डार्क सीधी खड़ी रेखाएं नजर आ रही हैं, कुछ इस तरह की लाइंस जिनको हम काफी अच्छा मानते हैं। इस तरह की लाइंस होना व्यक्ति का जो स्वभाव है काफी फ्रेंडली जाहिर करती हैं। उसके बाद अगर हम लेंथ की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी सूर्य फिंगर और गुरु फिंगर की जो लेंथ है लगभग एक समान है, जो यहाँ पर इंडिकेट करती हैं काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज को और काफी अच्छी क्रिएटिविटी को भी। और इनकी शनि फिंगर की जो लेंथ है वो भी यहाँ का, यहाँ पर काफी अच्छी है। आप देख सकते हैं शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट और सीधी और काफी अच्छी लेंथ में, जो इंडिकेट करती है हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर हम देखें इनकी मरकरी फिंगर को तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर लगभग फर्स्ट फैलेंज के पास तक पहुंच रही है सूर्य फिंगर के, और लेंथ में अच्छी है, जिस वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छे रहेंगे इनके। लेकिन थोड़ी सी लो सेट होती हुई फिंगर जो यहाँ पर माउंट को स्पेस कम दे रही है, जिस वजह से थोड़ी सी इंट्रोवर्ट टाइप की नेचर रहने के चांसेस भी रहेंगे। अदरवाइज फिंगर्स काफी थिक हैं, जो अच्छी एनर्जी और स्टैमिना शो कर रही हैं। आप देख सकते हैं इनके बेस फैलेंजेस को यहाँ पर बिल्कुल थिकनेस में नजर आ रहे हैं और आपस में बिल्कुल सटी हुई फिंगर्स जो यहाँ पर इंडिकेट करती हैं अच्छी एनर्जी और स्टैमिना के साथ साथ काफी फ्रेंडली और सोबर नेचर को भी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी मेजर लाइंस को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका जो मरकरी माउंट है हल्का लो सेट है, लेकिन काफी उभरा हुआ भी नजर आ रहा है। और बाकी के तीनों माउंट्स काफी हाई सेट हैं, उनमें किसी तरह की भी मुझे कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही, कोई भी माउंट कम स्पेस में नहीं है, लो सेट नहीं हो रहा। और मरकरी माउंट की बात की जाए तो थोड़ा सा लो सेट होने की वजह से शाई नेचर रह सकती है, लेकिन यहाँ पर बिजनेस एक्यूमेन इनका स्ट्रांग रहेगा। कुछ खड़ी रेखाएं, बारीक रेखाएं मुझे यहाँ पर नजर आ रही हैं, जिनकी वजह से जो बिज़नेस एक्यूमेन है वो तो स्ट्रांग होता ही है, साथ ही साथ कम्युनिकेशन जो स्किल्स हैं वो भी व्यक्ति की बेहतर होती हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा लंबी कोई मुझे मरकरी लाइन नज़र नहीं आ रही इनके हाथ में। आप देख सकते हैं बहुत ही हल्की मरकरी रेखा यहाँ पर नज़र आ रही है। अगर मरकरी लाइन लंबी हो और स्ट्रांग हो तब काफ़ी बेनिफिट्स रहते हैं, मनी ट्रायंगल पूरा होता है। लेकिन यहाँ पर मनी ट्रायंगल के लिए जो तीन लाइंस होनी चाहिए उनमें से दो लाइंस तो काफ़ी स्ट्रांगली मौजूद हैं। जैसे आप देख सकते हैं नीचे से ऊपर की तरफ़ चलने वाली जो यह रेखा है यह भाग्य रेखा है और साइड से इस तरफ़ चलने वाली रेखा माइंड लाइन है। लेकिन तीसरी रेखा जो मनी ट्रायंगल को पूरा करती है मरकरी लाइन कहलाती है, वो यहाँ पर कंप्लीटली ऊपर की तरफ़ नहीं चल रही और यह एरिया जो खुला नज़र आ रहा है जिसकी वजह से इनकम तो व्यक्ति की अच्छी रहती है लेकिन बहुत ज़्यादा पैसा एक्युमुलेट कर पाना थोड़ा सा मुश्किल रहता है क्योंकि व्यक्ति के एक्सपेंसेस भी काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा इनके मरकरी माउंट को और मरकरी रेखा को। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट हल्का सा अंदर की तरफ़ दबता हुआ नज़र आ रहा है और अगर सूर्य रेखा की बात की जाए तो सूर्य रेखा बहुत ज़्यादा लंबाई में नहीं है। कुछ इस तरह की सूर्य रेखा जो इनकी हार्ट लाइन के बिल्कुल ऊपर ही दिखाई दे रही है। इस तरह की सूर्य रेखा होने की वजह से व्यक्ति को बहुत ज़्यादा यश छोटी एज में नहीं मिल पाता। जो नेम एंड फेम है, यश है, रिकॉग्निशन है सोसाइटी में, वो व्यक्ति को लेटर एज में चलकर ही मिल पाती है। तो ओवरऑल यश मिलने में थोड़ी सी दिक्कतें मुझे नज़र आ रही हैं। अब बात करते हैं इनके शनि माउंट की। सूर्य माउंट की भांति शनि माउंट भी यहाँ पर एवरेज नज़र आ रहा है। अब देख सकते हैं यह शनि माउंट का एरिया है, बहुत ज़्यादा उभरा हुआ शनि माउंट नहीं है, लेकिन इनकी शनि रेखा बहुत स्ट्रांग है जो यहाँ पर इन्हें काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट देने वाली है। अब देख सकते हैं बेस से चलती हुई शनि रेखा और 36 के आसपास की एज में थोड़ा सा शिफ्ट लेती हुई आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ से इनकी शनि रेखा शुरू होती हुई और आप देख सकते हैं थोड़ी दिक्कत यहाँ पर इस स्ट्रेस लाइन की वजह में वजह से 36 और 38 के आसपास की एज में रह सकती है। उसके बाद यह शनि रेखा आगे कंटिन्यू होती हुई जो काफ़ी स्ट्रेंथ गेन कर रही है आगे की एज में 40 प्लस की एज में इन्हें काफ़ी लाभ होने वाला है। इस तरह की शनि रेखा होने की वजह से बेशक लाइफ में मेहनत रहेगी क्योंकि जो शनि माउंट है बहुत ज़्यादा उभरा हुआ नहीं है और थोड़ा सा दबता हुआ शनि माउंट और शनि रेखा में एक ब्रेक का होना भी व्यक्ति की लाइफ में स्ट्रगल लाता है। तो थोड़ी स्ट्रगल ज़रूर रहेगी लेकिन आ, काफ़ी प्रोग्रेस रहेगी 40 प्लस की एज से, क्योंकि यहाँ पर 40 प्लस की एज से आप ये यहाँ से देख सकते हैं यह रेखा काफ़ी स्ट्रांग होकर आगे बढ़ रही है। आगे देखते हैं इनके गुरु माउंट को। गुरु माउंट यहाँ पर बहुत ज़्यादा उभरा हुआ नजर नहीं आ रहा, लेकिन गुरु माउंट के ऊपर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है, जो एक अच्छा साइन है। और गुरु माउंट के ऊपर एक हल्का क्रॉस बनता हुआ भी दिखाई दे रहा है। बहुत ज्यादा डीप कट लाइन से नहीं बन रहा, लेकिन आप देख सकते हैं इस एरिया में कुछ इस तरह का क्रॉस का चिन्ह बनता हुआ, जो काफी बेनिफिक माना जाता है। जिनके भी ऐसे क्रॉस का चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति की लाइफ में गुरु की तरफ से प्रोटेक्शन रहती है। सिर्फ यही एक ऐसा माउंट है जिसके ऊपर क्रॉस का चिन्ह बनना काफी पॉजिटिव माना जाता है। उसके अलावा प्रोग्रेस लाइंस आप देख सकते हैं, यहाँ से ऊपर की तरफ उठती हुई प्रोग्रेस लाइंस भी नजर आ रही हैं, जो लाइफ में प्रोग्रेस को इंडिकेट करती हैं। अंगूठे के ऊपर यहाँ पर यव का चिन्ह बन रहा है, लेकिन यह पूरी तरह से बंद नहीं हो पा रहा। यहाँ से थोड़ा सा खुला हुआ यव का चिन्ह, लेकिन जिनके भी हाथ पर यव का चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। ऐसे व्यक्ति की जो इंट्यूशन पावर है वो भी काफी अच्छी रहती है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे चिन्ह बनते हुए, जैसे क्रॉस का चिन्ह है, यव का चिन्ह है, यह इन्हें काफी बेनिफिट्स लाइफ में देने वाले हैं। चलिए आगे देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो लाइन ऑफ हार्ट है थोड़ी शैलो नजर आ रही है लाइन ऑफ हार्ट, और आगे चलकर यह बिल्कुल बृहस्पति माउंट की तरफ पहुंचती हुई आप देख सकते हैं। कुछ इस एरिया तक यह रेखा पहुंचती हुई, जो काफी ऑनेस्ट एंड लॉयल टाइप की पर्सनैलिटी को इंडिकेट करती है। अच्छा कर्व है इस लाइन में जो इंडिकेट करता है थोड़ी इमोशनल टाइप की नेचर को भी, लेकिन कोई भी मेजर सेटबैक लाइंस यहाँ पर नहीं है, जिस वजह से प्रैक्टिकलिटी भी इनके अंदर रहेगी। लेकिन इस लाइन का शैलो होना कहीं ना कहीं ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम्स व्यक्ति को देता है। आप देख सकते हैं यह जो लाइन है यहाँ से काफी शैलो होकर चल रही है, तो माइनर इश्यूज रह सकते हैं हार्ट से रिलेटेड, हार्ट की परफॉर्मेंस से रिलेटेड, तो इन्हें थोड़ी सी अपने हार्ट की हेल्थ की केयर करनी चाहिए। और आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को। माइंड की लाइन थोड़ी सी झुकी हुई नजर आ रही है, मिडल एज तक बिल्कुल स्ट्रेट चलती हुई, और उसके बाद यह थोड़ा सा टिल्ट लेती हुई नीचे की तरफ। आप देख सकते हैं यहाँ तक माइंड की लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है, उसके बाद यहाँ से नीचे की तरफ एक डिप लेती हुई लाइन जो इंडिकेट करती है काफी प्रैक्टिकल टाइप की नेचर रहेगी इनकी 40 के आसपास की एज तक। उसके बाद थोड़ी सी इमेजिनेशन ऐड हो जाएगी, कल्पनाएं थोड़ी सी बढ़ती जाएंगी जैसे जैसे इनकी एज बढ़ती जाएगी। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो यह एक लंबी माइंड की लाइन है जो एक शार्प मेमोरी को इंडिकेट करती है। और आप देख सकते हैं थोड़ी शैलोनेस यहाँ पर है और एक रेखा इस लाइन को क्रॉस करती हुई जो थोड़ा मानसिक तनाव दे सकती है मिडल एज के आसपास चलकर, 38 के आसपास की एज में चलकर कुछ दिक्कतें यहाँ पर माइंड से रिलेटेड प्रॉब्लम, थोड़ा मानसिक तनाव रहने के चांसेस रहेंगे। और अगर देखा जाए स्ट्रेस लाइन को कंप्लीटली तो यह स्ट्रेस लाइन इनकी Life Line को भी थर्टी के आसपास की एज में क्रॉस कर रही है और उसके बाद थर्टी सिक्स के आसपास की एज में एक दूसरी रेखा इनकी माइंड लाइन को और Life Line को अफ्लिक्ट करती हुई। तो ये रेखाएँ जो स्ट्रेस लाइंस रहती हैं, यह व्यक्ति की लाइफ को प्रभावित करती हैं और लाइफ में अप्स एंड डाउन्स रहते हैं, मानसिक तनाव और हेल्थ रिलेटेड इश्यूज आने के चांसेस रहते हैं। इस तरह की अगर रेखाएँ बहुत डीप कट हों और बहुत लंबी हों तब प्रॉब्लम्स ज्यादा होती हैं। यहाँ पर बहुत शॉर्ट साइज लाइंस हैं, लेकिन इसकी वजह से भी लाइफ में दिक्कतें तो व्यक्ति के आती हैं। आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। आप देख सकते हैं यहाँ पर लाइफ की लाइन पूरी तरह से आगे अगर मर्ज हो रही है इनकी Fate Line में और आगे बाहर की तरफ निकलकर बढ़ती हुई, जो यहाँ पर इंडिकेट करती है घर से दूर किसी और जगह जाकर सेटल होने के चांसेस को। इस तरह की इनकी लाइफ की लाइन और आप देख सकते हैं काफी लंबी रेखा है और एक साथ में मंगल रेखा और चलती हुई, इस तरह की मंगल रेखा जिनके भी हाथ में होती है यह काफी बेनिफिट्स व्यक्ति को देती है। इवन इस रेखा होने की वजह से व्यक्ति को भूमि का सुख मिलता है। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ में मंगल रेखा होती है इन्हें इनहेरिटेड प्रॉपर्टी मिलने के चांस रहते हैं और ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में खुद की मेहनत से भी काफी अच्छी प्रॉपर्टी अर्जित कर लेते हैं। और बाहर की तरफ से रेखा का चलना इंडिकेट करता है घर से दूर किसी दूसरी स्टेट में जाकर बसने के चांसेस को या किसी दूसरे कंट्री में जाकर बसने के चांसेस भी काफी हाई रहते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरह की रेखाएँ आप देख सकते हैं चंद्र एरिया के ऊपर और यहाँ से ऊपर की तरफ उठने वाली रेखा, यह रेखाएँ जो रहती हैं ट्रैवलिंग की लाइंस हैं, तो लाइफ में काफी ट्रैवलिंग के चांसेस भी रहेंगे इनके। इवन शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग यह रेखाएँ आड़ी रेखाएँ दर्शाती हैं और अपवर्ड जाने वाली रेखाएँ लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग की तरफ भी इशारा करती हैं। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर एक फिश जैसा चिन्ह बनता हुआ इनके हाथ में। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सिंबल जो फिश टाइप सिंबल जिसको हम कहते हैं, कुछ इस तरह की लाइन से बनता हुआ, जो यहाँ पर केतु एरिया के ऊपर जब भी बनता है यह व्यक्ति को अचानक धन लाभ दिलवाता है और जिनके भी हाथ पर इस तरह का चिन्ह होता है इन्हें सडन वेल्थ गेन के साथ साथ प्रॉपर्टी के गेन्स भी होते हैं और इस तरह का चिन्ह होने की वजह से व्यक्ति को इनहेरिटेड वेल्थ मिलने के चांसेस हैं वो भी काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं। ओवरऑल एज जो है 80 प्लस की रहने वाली है इनकी और आप देख सकते हैं यहाँ पर वरी लाइंस काफी मौजूद हैं इनके शुक्र माउंट के ऊपर, जो फैमिली की तरफ से वरीज को इंडिकेट करती हैं। फैमिली लाइफ में थोड़ी डिस्टर्बेंसेस रहने के चांसेस, क्योंकि शुक्र माउंट यहाँ पर कमजोर होता हुआ नजर आ रहा है इन लाइंस की वजह से। और जो इनका चंद्र एरिया है यह काफी स्टेबल है, थोड़ा सा झुकाव इनकी माइंड लाइन का जो इन्हें माइनर एंग्जाइटी जैसे इश्यूज दे सकता है, थोड़ी ओवर इमेजिनेशन होने की वजह से भी थोड़ा तनाव रह सकता है। अदरवाइज चंद्र एरिया स्टेबल होना व्यक्ति को लाइफ में काफी बेनिफिट देता है। व्यक्ति की जो व्यक्ति का जो माइंड है वो स्टेबल रहता है और बहुत ज्यादा माइंड से रिलेटेड इश्यूज नहीं होते लाइफ में। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।